Hello everyone, welcome back to my channel Arti lifestyle और मैं हूँ आरती। इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि मेकअप किस तरीके से करें, कि हमें कौन सी चीज़ें किस टाइम पे यूज़ करनी चाहिए स्टेप बाय स्टेप। बिगनर्स के लिए स्पेशली ये मैं वीडियो बना रही हूँ और कुछ लोगों को नहीं पता हो कि हम पहले क्या लगाएं, मॉइस्चराइज़र लगाएं, फाउंडेशन लगाएं, compact लगाएं या प्राइमर। इसी तरीके की कन्फ्यूज़न हर किसी को होती है मेकअप करने से पहले कि मेकअप का सही तरीका कौन सा होता है। सो, इस वीडियो में सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगी कि हमें सबसे पहले क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए अपने फेस मेकअप के लिए। सो गाइज़, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं सो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, फैमिली एंड दोस्तों में आप मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। मुझे इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए और वीडियो अच्छी लगे ना तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के।
तो यहाँ पे सबसे पहले हमारा स्टेप होता है मॉइस्चराइज़र। किसी भी मेकअप को करने से पहले सबसे पहले हमें अपने फेस को मॉइस्चराइज़र कर लेना चाहिए। सो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ लोटस का। आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग कोई सा भी प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो, ये आप पर डिपेंड करता है कि आपकी स्किन ऑयली है या फिर ड्राई है, जैसे भी है उसी उसी के अकॉर्डिंग आप चीज़ें चूज़ कीजिए। सो गाइस, इसके बाद मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर प्राइमर। सेकंड स्टेप हमारा प्राइमर है। तो यहाँ पर मैंने ब्लू हेवन का लिया है। सारे प्रोडक्ट आप अपने हिसाब से चूज़ कीजिए, जो मेरे पास थे मैं उससे अपना मेकअप कर रही हूँ। तो सेकंड हमारा स्टेप होता है मेकअप करने से पहले प्राइमर। प्राइमर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि जो हमारे फेस पे छोटे छोटे छेद होते हैं, ओपन पोर्स होते हैं, उसको फिल कर देता है, स्मूथ बना देता है और फाउंडेशन बहुत अच्छे से लगता है हमारे फेस पे और इवन भी लगता है। तो थर्ड स्टेप हमारा है फाउंडेशन। सो यहाँ पर मैं यूज़ करूँ लैक्मे का लिक्विड फाउंडेशन। आप कोई सीसी या बीबी क्रीम से भी मेकअप कर सकते हैं। इस टाइम मैंने फाउंडेशन यूज़ किया है। सो मेकअप का मोस्ट पार्ट ये भी है कि हम फाउंडेशन अच्छे से लगाएं और यहाँ पर नॉर्मल सा कवरेज मैं लेना चाहूँगी, इससे ज़्यादा फुल कवरेज या मीडियम नहीं मिलता है। और इसको मैं पूरे फेस पे लगा लूँगी। और मैंने यहाँ पर स्पॉन्ज को गीला किया है। गीले स्पॉन्ज से हम फाउंडेशन या फिर जो भी बेस लगाते हैं बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। सो आप भी इस तरीके से जब भी ब्यूटी ब्लेंडर से लगाएं तो ब्यूटी ब्लेंडर को थोड़ा सा गीला कर लीजिए, बहुत ही स्मूथ एंड बहुत ही अच्छी सी फिनिशिंग आती है। तो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है हमारा कंसीलर। सो गाइस, यहाँ पर मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ मेबलिन फिट मी का और जहाँ जहाँ मुझे लगाना है अपने हाई पॉइंट्स पे मैं लगा लूँगी, जैसे अंडर आई हो गई, आईलिड हो गई एंड नोज़ हो गया, चिन हो गए और फोरहेड पे आ, मैं कंसीलर को लगा लूँगी। ज़्यादा अमाउंट में नहीं लगाया, बहुत ही कम अमाउंट में लगाया है। एंड लिप्स के अराउंड भी लगाऊंगी, थोड़ी सी डार्कनेस थी फेस पे, तो इसे भी मैं ब्लेंड करूँगी एक सेम ब्यूटी ब्लेंडर से और बहुत अच्छे से इसको ब्लेंड करना है जिससे कि ज़्यादा पेची ना लगे फेस और अच्छे से ब्लेंड हो जाए, कुछ भी ओवर ना दिखे। एंड बहुत अच्छे से अगर हम ब्लेंड करते हैं थोड़ा सा टाइम देकर तो मेकअप बहुत ही अच्छे से उभर कर आता है। सो नेक्स्ट स्टेप हमारा ये था। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करना है। एंड इस नेक्स्ट स्टेप है हमारा compact पाउडर लगाना। तो जब भी हम फाउंडेशन या फिर कंसीलर लगाते हैं तो फेस को सेट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आ, बहुत अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है। जैसे कि हमने कंसीलर लगाया तो वो क्रीज़ करने लगता है, तो पाउडर से सेट करना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पर तो खैर मेरी ऑयली स्किन है और इस टाइम पे विंटर है तो ड्राई स्किन तो ड्राई होती है, बट अगर ड्राई नहीं भी हो रही है तो पूरे फेस पे ना लगाएं, तो जहाँ जहाँ आपने कंसीलर लगाया उस जगह तो ज़रूर लगाइए, पाउडर को सेट कर दीजिए तो ठीक रहता है। सो गाइस, इसके बाद है नेक्स्ट स्टेप हमारा eyeshadow. तो यहाँ पर करने जा रहे हैं हम आई मेकअप, क्योंकि हमारा फेस मेकअप हो चुका है। सो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक डार्क शेड और डार्क शेड से मैं ब्लेंडिंग ब्रश पे लूँगी शेड और क्रीज लाइन से मैं इसको ब्लेंड करना शुरू करूँगी। तो आप देख रहे हो मैं किस तरीके से शेड ले रही हूँ, किस तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ। कम अमाउंट में लेना है, देन उसके बाद रिपीट यही करता है, तो मतलब रिपीट करते करते आपको डिज़ायर शेड मिल जाता है। तीन ही चार बार रिपीट करना पड़ता है कलर को। तो यहाँ पे पता नहीं क्यों लाइट की वजह से कैमरे में कलर इतने अच्छे, अच्छे से नहीं दिख रहा है, बहुत लाइट दिख रहा है, लेकिन ये डार्क हो गया था जब मैंने इसको किया था मेकअप में। एंड यहाँ पे थोड़ा सा मैंने अपना कैमरा जूम किया है जिससे कि आपको आई मेकअप थोड़ा सा दिखे। एंड यहाँ पर मैं थोड़ा डार्क शेड ले रही हूँ और वाइन कलर का शेड है एंड उसको भी मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। एंड इसके बाद मैं लगा रही हूँ यहाँ पे थोड़ा सा गोल्डन शेड आईलिड पे एंड क्रीज पे मैंने वाइन शेड लगाया था और थोड़ा सा क्रॉपर शेड था, ये बीच में मैं लगा रही हूँ गोल्डन। तो थोड़े से शिमरी शेड है तो अच्छे से इसको ब्लेंड करना है। इसके बाद लगाना है हमें eyeliner. तो नेक्स्ट स्टेप हमारा eyeliner है। सो eyeliner आप अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं जिससे आपको थोड़ा ईजी हो जाए eyeliner लगाना। एंड इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है कि eyeliner कैसे लगाएं बिगनर्स के लिए, तो मैं वीडियो का लिंक दे दूँगी वीडियो के नीचे, तो आप ये वीडियो देखने के बाद वो वीडियो भी देख सकते हैं। सो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ लिक्विड eyeliner. आप चाहें तो जेल लगा सकते हैं या फिर आप लगा सकते हैं स्केच, स्केच वाला जो आता है ना eyeliner, उससे भी बहुत ईजी होता है लगाना। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा विन eyeliner ड्रॉ कर रही हूँ एंड काफ़ी अच्छा लगता है पार्टी फंक्शन में, और विन eyeliner इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है तो काफ़ी अच्छे से लग जाता है। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो देखने के बाद वो वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है mascara. तो हमारा आई मेकअप कंप्लीट होता है mascara के साथ, क्योंकि हमारी आई लैश को थोड़ा सा वॉल्यूम मिल जाता है और अच्छे से उभर के नज़र आती हैं। तो फेक आई लैशेज भी लगा सकते हैं हम, बट ये कोई इतना पार्टी मेकअप नहीं था। मैंने आपको सिर्फ बताने के लिए वीडियो शूट की थी कि कैसे मेकअप करें और सारे स्टेप किस तरीके से किए जाते हैं। तो इसलिए अगर पार्टी फंक्शन में जा रहे हैं आप तो फॉल्स आई लैशेज भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपर पे भी लगाऊंगी और लोअर लैश पे भी लगाऊंगी mascara.
तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है आईब्रो पेंसिल। तो यहाँ पर मैंने आईब्रो पेंसिल ली है और इसको आईब्रो शेप देना है। सो, यहाँ पर मेरी आईब्रो बनी हुई नहीं है, इसलिए थोड़ी सी अच्छी नहीं दिख रही है। तो यहाँ पर मैं हल्का हल्का सा शेप दूंगी आईब्रो को। आईब्रो के भी काफ़ी सारे ऑप्शन होते हैं। पाउडर आप यूज़ कर सकते हो, जैसे मैट पाउडर होते हैं या मैट आई शेडो होते हैं ब्राउन कलर के, या फिर आप ब्राउन पेंसिल ले सकते हो, जेल ले सकते हो, प्रमो प्रमोट क्या आता है पता नहीं, जेल वाला लिक्विड आता है कोई, वो आईब्रो पर लगाते हैं। तो काफ़ी सारे ऑप्शन हैं आईब्रो के लिए। तो यहाँ पर मैं आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ फ़िलहाल। आईब्रो पेंसिल भी ठीक है, अफोर्डेबल रेंज में भी मार्केट में मिल जाती हैं। तो यहाँ पर मेरी सेट हो चुकी है आईब्रो। इसको एक स्पूली से सेट कर लेंगे, क्योंकि जब भी हम कोई प्रोडक्ट अपने आईब्रो पर लगाते हैं सो वो अलग-अलग ना दिखे, इसके लिए हमें आईब्रो को ब्रश से सेट कर लेना चाहिए। फिर बहुत ही अच्छे से नेचुरल सी आईब्रो लगती हैं। सो नेक्स्ट स्टेप है हमारा कॉन्टोर। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ शिवाना की ये blush पैलेट और यहाँ से थोड़ा सा कॉन्टोर कर रही हूँ। ज़्यादा हैवी कॉन्टोर नहीं कर रही हूँ मैं, थोड़ा थोड़ा सा कर रही हूँ, ज़्यादा फेस को शार्प नहीं दे रही हूँ। जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत है वहाँ वहाँ मैं अपने कॉन्टोर करूँगी। और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है हमारा ब्लशर। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ पिंक कलर का blush लगा रही हूँ। उसको भी मैंने ज़्यादा हैवी blush नहीं लगाया, नॉर्मल सा ही blush लगाया था। तो इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है और इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है अपने चैनल पे, सो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। उसका लिंक भी मैं वीडियो के नीचे दे दूँगी, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखा कीजिए। एंड यस, तो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप है हमारा हाईलाइटर। तो हाईलाइटर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड की फ़ोटो हाईलाइटर एंड बहुत ही अच्छा सा हाईलाइटर है एंड पार्टी नाइट डे किसी भी स्किन टाइप के लिए सूट हो जाता है। सो जहाँ जहाँ मेरे हाई पॉइंट है वहाँ वहाँ मैं हाईलाइटर लगाऊंगी और बहुत अच्छे से ग्लो करता है। सो इसके बाद है हमारा नेक्स्ट स्टेप lipstick. तो मेकअप कंप्लीट होता है lipstick के साथ। सो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ स्टोर की की बहुत ही प्यारा सा पर्पल शेड, बहुत ही खूबसूरत शेड है ये, मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है और बहुत ही अच्छा लगता है इंडियन स्किन टोन पे और बहुत अच्छे से जाता है किसी भी स्किन की और फेयर मीडियम डार्क डीपर, तो सब स्किन के ऊपर बहुत अच्छे से सूट होता है ये कलर। तो यहाँ पर हमारा मेकअप होता है कंप्लीट lipstick के साथ। और इसके साथ मैं आपको बताऊंगी कि मेकअप फिक्सर भी आप लगा सकते हो। जैसे आपने मेकअप किया है तो उसको थोड़ा सा ड्राई कर लीजिए और स्पॉन्ज से भी आप इसको लगा सकते हैं, जो भी अपना एक्स्ट्रा होता है वो सब कुछ सेट हो जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है। सो गाइज़ ये था मेरा मेकअप, फाइनल मेकअप मेरा ये है और आई होप आपको पसंद आया हो। और पसंद आया ना तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड यही थे सारे स्टेप के किस तरीके से मेकअप में प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। Thank you so much.